हाय, मैं हूँ krupa patel. इस वीडियो में मैं आपके साथ एक बहुत अच्छा सा Experiment शेयर करने वाली हूँ। इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए, क्योंकि ये वीडियो में जो मैं Experiment शेयर करने वाली हूँ वो आपके लिए, आपके परिवार की health के लिए बहुत ही यूज़फुल होगा। हमने एक बहुत अच्छा सा Experiment किया था 45 पेशेंट के ऊपर। ये 45 जो patients थे वो सारे के सारे हमने ऐसे लिए थे जिनको सालों से कोई क्रॉनिक बीमारियां है, मल्टीपल बीमारी है, सालों से अलग-अलग डॉक्टर्स की दवाई ली है, लेकिन फिर भी कोई रिजल्ट नहीं मिल रहा है। उन लोगों को ये भी समझ में नहीं आ रहा है कि ये दवाइयाँ क्यों असर नहीं कर रही है, क्यों ये डॉक्टर्स भी हमारी बीमारी को हील नहीं कर पा रहे हैं। ऐसे क्रोनिक डिजीज़ वाले पेशेंट को हमने लिया था। ये 45 patients को हमने तीन ग्रुप में डिवाइड कर दिया। पहला ग्रुप बनाया 20 पेशेंट का, दूसरा ग्रुप भी 20 पेशेंट का बनाया और तीसरा ग्रुप था जिसमें सिर्फ हमने 5 patients ही रखे थे। Experiment हमने बहुत इंटरेस्टिंग बनाया था। पहले वाला जो 20 का ग्रुप था उन लोगों को हमने बताया कि आपको जो मल्टीपल डिजीज़ है उनको क्योर नेचुरली करना है, लेकिन आप जो दवाइयाँ ले रहे हो वो दवाइयाँ तो आपको कंटिन्यू रखना ही है, पर उसके साथ-साथ आपको जो बीमारियां है उसी अनुसार natural treatment आप अलग-अलग social Medea में जाके ढूंढिए और उसे फॉलो करें। सबको टाइमिंग दिया था 3 महीने का। 3 महीना आपको natural treatment social Medea से ढूंढना है, उसे फॉलो करना है। दूसरा जो 20 का ग्रुप था वो लोगों को भी मल्टीपल डिजीज़ था, क्रोनिक डिजीज़ था। उन लोगों को हमने उनकी डिजीज़ के अनुसार, उनकी lifestyle के अनुसार एक शेड्यूल बनाया जिसमें हम उनको तीनों टाइम का डाइट विथ रेसिपी देते थे, थेरापी देते थे, एक्सरसाइज, मेडिटेशन एवरी डे। ये एक शेड्यूल बना के हम उनको एवरी डे देते थे। यहाँ पे पेशेंट को अपना कोई खुद का दिमाग नहीं लगाना है, बस हम उनको उनकी lifestyle, उनकी बीमारी के अनुसार शेड्यूल बना देते थे, उनको सिर्फ और सिर्फ फॉलो करना होता था। रोज़ सुबह उनके मोबाइल में ये शेड्यूल इस तरह से आ जाता था जिसमें तीनों टाइम का डाइट, थेरापी, एक्सरसाइज, मेडिटेशन सब कुछ था। वो लोग अपने टाइम पे कभी भी ये फॉलो कर सकते थे। और साथ-साथ ड्यूरिंग treatment उनको कोई health इश्यूज क्रिएट होता था तो वो भी हम उनको नेचुरली ही क्योर करवाते थे। उनको उनके लिए कोई अलग से medicine नहीं लेनी थी। ड्यूरिंग treatment उनको कोई प्रॉब्लम भी हो जाए, फॉलो नहीं कर सकते हैं, टाइमिंग का प्रॉब्लम है, बिजी शेड्यूल है, लेजीनेस आ रहा है, ट्रीटमेंट नहीं आती है, कुछ भी प्रॉब्लम हो वो हमारे साथ शेयर करते थे, हम उनका सॉल्यूशन देते थे और उनसे ये शेड्यूल फॉलो करवाते थे। हर वीक हम उनका अपडेट भी ले रहे थे कि वो फॉलो कर रहा है नहीं कर रहे, तो उनको मोटिवेट भी कर रहे थे। तो ये चला तीन महीने तक। नेक्स्ट जो ग्रुप था फाइव पेशेंट का, उन लोगों को भी हमने सेम यही शेड्यूल दिया। जो भी पेशेंट को जो भी बीमारी थी उनका हमने शेड्यूल बनाया, डाइट, थेरापी, मेडिटेशन, एक्सरसाइज, सब कुछ। रोज़ उनको भी सुबह उनके मोबाइल में ये शेड्यूल हम दे देते थे। उनको बोला कि आपको ये फॉलो करना है। ये दूसरा और तीसरा जो ग्रुप था उनमें हमने चेंजेस ये किया कि ये जो फाइव पेशेंट का ग्रुप था उनका हम फॉलो अप नहीं लेते थे। उनको हम कभी भी नहीं पूछते थे कि आप ट्रीटमेंट कर रहे हो या नहीं कर रहे हो। अगर वो लेजीनेस की वजह से या बिजी शेड्यूल की वजह से ये फॉलो नहीं कर पा रहे हैं तो भी हम उनको कुछ बताते नहीं थे, उनको मोटिवेट भी नहीं कर रहे थे। ये हमारा एक एक्सपेरिमेंट था कि आखिर ये तीनों में से हमें रिज़ल्ट क्या मिलता है। हमें रिज़ल्ट क्या मिला? हमको रिज़ल्ट ये मिला कि पहला जो ग्रुप था उनको बोला गया था कि social Medea से natural treatment ढूंढिए और उसे फॉलो करें। उसको हमने कोई अपना शेड्यूल नहीं दिया था, ना ही हम फॉलो अप लेते थे। रिज़ल्ट में हमने देखा कि 20 में से पाँच लोग ऐसे थे जिन्होंने बहुत अच्छी तरह से natural treatment ढूंढी, उनको फॉलो भी किया, उनको रिज़ल्ट भी बहुत अच्छा मिला। सात लोग ऐसे थे जिनको भी बहुत अच्छे से ट्रीटमेंट मिला, लेकिन उन्होंने फॉलो सिर्फ 10 या 15 दिन किया। उसके बाद उन्होंने फॉलो करना बंद कर दिया क्योंकि उनको मोटिवेशन नहीं मिल रहा था या तो उनको कोई प्रॉब्लम हो रही थी तो उनका सॉल्यूशन नहीं मिल रहा था, किसको पूछे, सॉल्यूशन ना मिलने की वजह से वो करना उन्होंने छोड़ दिया। पांच लोग ऐसे थे जिनको ये natural treatment से रिजल्ट तो मिल रहा था, करना भी अच्छा लग रहा था, लेकिन वो कभी-कभी करते थे, कभी-कभी नहीं करते थे। और 20 में से तीन लोग तो ऐसे ही निकले जिन्होंने सिर्फ दो या तीन दिन जो भी natural treatment social Medea से उनको मिली उनमें से उन्होंने सिर्फ और सिर्फ टेन परसेंट, ट्वेंटी परसेंट फॉलो किया, बाद में उन्होंने छोड़ दिया। दूसरा जो बीस का ग्रुप था जिनको हम एवरी डे शेड्यूल देते थे, उनका फॉलोअप भी लेते थे, ड्यूरिंग ट्रीटमेंट उनको कोई health इश्यूज क्रिएट होता था या उनको कोई क्वेरीज होती थी, कोई क्वेश्चन होता था, तो उनका हम सॉल्यूशन नेचुरल तरीके से देते थे।
ये 20 में से भी ऐसा नहीं है कि 20 में से सभी लोगों ने 100 परसेंट फॉलो किया और 100 परसेंट रिजल्ट दिया, लेकिन हमारा एक्सपेरिमेंट का रिजल्ट हमको ये मिला कि 20 में से 16 लोग ऐसे थे जिन्होंने 90 परसेंट ये पूरा शेड्यूल प्रॉपर तरीके से फॉलो किया। लेकिन हाँ, ये सभी लोगों को फर्स्ट वन वीक तकलीफ हुई, क्योंकि ये एक नया एक्सपेरिमेंट था, एक नई लाइफस्टाइल थी उनके लिए भी, तो शुरू शुरू में उनको तकलीफ लगी, लेकिन आफ्टर वन वीक धीरे धीरे वो हमारे शेड्यूल में आते गए, क्योंकि उनको हमारा सपोर्ट मिलता था, वो भी हमारे एक्सपर्ट डॉक्टर्स का सपोर्ट मिल रहा था, इसीलिए उनको फॉलो करना एकदम इजी हो गया था। तो 16 लोगों ने 90 परसेंट रिजल्ट दिया, उसमें से भी 9 पेशेंट ऐसे थे जिनको 100 परसेंट रिजल्ट मिला, बाकी के पेशेंट को 90 परसेंट रिजल्ट मिला और चार पेशेंट ऐसे भी थे जिनको सिर्फ 60 परसेंट रिजल्ट मिला। तीसरा जो ग्रुप था फाइव पेशेंट का, उन लोगों को भी हमने नेचुरल तरीके से हील करने के लिए शेड्यूल देते थे, लेकिन उनका फॉलोअप नहीं लेते थे। उसमें से हमने देखा कि फॉलोअप ना लेने की वजह से कभी वो करते थे, कभी वो नहीं करते थे। जब वो करते थे तो रिज़ल्ट मिलता था, जब वो नहीं करते थे, जब उनके दिमाग में कोई क्वेरीज आती थी या लेजीनेस आता था, तब वो करना छोड़ देते थे। कभी फिर उनका मन किया, क्योंकि रेगुलर शेड्यूल तो आता ही था, तीन महीना कंटिन्यू हमने शेड्यूल दिया, तो कभी उनको फॉलो लगता था कि चलो करते हैं, कभी नहीं करते थे। पांच लोगों को हमने जो शेड्यूल दिया विदाउट फॉलोअप, उनका हमको रिजल्ट मिला सिर्फ और सिर्फ फोर्टी परसेंट। फोर्टी परसेंट तीन महीने में उन्होंने फॉलो किया और फोर्टी परसेंट उनकी हेल्थ में भी रिजल्ट मिला। तो ये था हमारा एक अच्छा सा एक्सपेरिमेंट। ये एक्सपेरिमेंट से हमको ये जानने को मिला कि आखिर ऐसा क्यों, ये तीनों को same treatment, same natural treatment देते, फिर भी ये रिज़ल्ट अलग-अलग क्यों। उनका हमको रिज़ल्ट ये मिला कि हमने जो बीच वाला ग्रुप था बीस का, जिसको हम एवरी डे treatment schedule देते थे, उनका फॉलोअप लेते थे, उनका क्वेरी सॉल्व करते थे, उन लोगों को फॉलो करना इजी क्यों हुआ, उनका मैं कारण आपको सुनाती हूँ। सबसे पहला, पेशेंट को एक मेंटली सेटिस्फेक्शन रहता था कि हमारे साथ कोई है जो हमारा ख्याल रख रहे हैं, और वो सेटिस्फेक्शन से ही उनकी बीमारी फोर्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट वहीं क्योर हो जाती है कि हमारे साथ कोई है जो हमें करवा रहा है। यही ख्याल इंसान को आधा ठीक कर देता है।
दूसरी चीज़ हमने ये देखी कि रोज़ सुबह उनको हम शेड्यूल भेजते थे तो सुबह उठते ही मोबाइल में उसके सामने शेड्यूल आ जाता था, वो पढ़ते थे शेड्यूल कि आज मुझे पूरा दिन क्या करना है। मतलब उनके दिमाग को एक कमांड मिल जाता था कि आज पूरे दिन हमें क्या करना है, कौन सी थेरापी करनी है, कैसे करनी है, तीनों टाइम क्या डाइट लेना है। ये कमांड जब ब्रेन में जाती है तब उसको फॉलो करना इजी हो जाता है। क्यों? क्योंकि ब्रेन अपने आप वो फॉलो करने लगता है। हमें वो फॉलो करने के लिए कोई एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं करना पड़ता है, हमारा ब्रेन वो खुद ब खुद फॉलो करने लगता है। जैसे कैसे आपको सुबह कहीं जाना है, जल्दी उठना है, आप अलार्म तो लगाते हैं, लेकिन ब्रेन को भी कमांड मिल गई जब आप अलार्म लगाते हो कि सुबह इतने बजे उठ जाना है। आपका भी एक्सपेरिमेंट होगा कि अलार्म बजने से पहले ही आपकी आंख खुल गई। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि आपने रात को ही ब्रेन को एक कमांड दे दी थी कि सुबह इतने बजे उठ जाना है, ब्रेन अपने आप वो फॉलो कर लेता है। सेम इसी तरह हम जो शेड्यूल देते थे वो शेड्यूल पेशेंट पढ़ते थे, उनके ब्रेन को भी एक कमांड जाता था कि आज पूरा दिन ये फॉलो करना है। उनका ब्रेन आसानी से वो फॉलो उनके साथ करवाता था, इसीलिए उनको अच्छे से अच्छा रिजल्ट मिला। तीसरा जो ग्रुप था उनको हमने शेड्यूल तो दिया, लेकिन उनको पता था कि हमें कोई पूछने वाला है नहीं, इसीलिए वो कभी वो किया फॉलो, कभी नहीं किया, इसीलिए हमको पूरा रिजल्ट नहीं मिला। तो ये था हमारा एक छोटा सा अच्छा सा interesting experiment जो लोगों की health के लिए बहुत ही फ़ायदाकारक है। अगर आपको हमारा ये एक्सपीरियंस इंटरेस्टिंग लगा तो इस वीडियो को लाइक करें, हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें और आपको या अपनी फैमिली मेम्बर में किसी को भी कोई भी health इश्यूज़ हो, वो नेचुरल तरीके से इस तरह अपने ब्रेन को कमांड दे के क्योर करना चाहते हैं तो इस वेबसाइट की विज़िट करें या इस नंबर पे कॉल करें और हमारे साथ जुड़ जाए। Thank you.